पिजले दो चाप्टर्स में हमने इन्डियन ऑ transf derechos के बारे में बात किया। ने देखा कि ईंवर्मेंट के दूर्इटिक फोनी होना कितना जुरूरी है इंवर्मेंट के स्सेन होने के लिए। 50 बहुत हैं क्यांड कि जाना के बहुत से त्रीट हैं इन भाईर इपर सिथ cue बगेरा भी हैं जो इस wildlife को flora और फोना दोनों को बचाने की कोशिश करते हैं तो इंडिया ने सबसे पहला concrete step जो है 1972 में लिया हुआ था through wildlife protection act तो दरसल जानने की कोशिश करते हैं कि wildlife protection act में schedule animals क्या होते हैं अपने newspapers वगरा में भी देखे होंगे कि schedule one animal है schedule three animal है protected animal है तो यह दरसल लिस्ट होती क्या है इन सभी के बारे में आज का हमारा chapter तो यह शुरू करते हैं wildlife protection act of 1972 consists of six scheduled lists which give varying degree of protection तो सबसे पहली बार इस serious threat को recognize किया हुआ था कि जहर सी बात है कि इंडिया में biodiversity बहुत अच्छी है बहुत ही rich है तो इस biodiversity को बचाने के लिए सबसे पहले चाहिए कि हमें exotic species को in wildlife को बचाए तो wildlife protection act जो है वो deal करता है इनी wildlife के both plants और animals के बचाने के लिए उनमें illegal trade, posing, smuggling वगरा के issues से deal करने के लिए तो इसमें 6 अलग-अलग schedules हमें दिये गए है तो 6 अलग-अलग schedules में जितने भी animal और plant variety हमें देखने को मिलते हैं उन्हें schedule के जाते हैं तो उस schedule में जिस animal का नाम है तो उन्हें अलग-अलग level of protection जो है दिया जाता है और अगर किसी भी schedule animal से जो है आप harm पहुंच जाएंगे या फिर आप उसे hunting वगड़ा करके मारेंगे तो जो है आपको जाहर सी बात है कि imprisonment भी दी जा सकती है fine वगड़ा भी दिया जा सकता है based on कि किस animal को आपने harm पहुंच आया या फिर poaching की है या फिर illegal trade किया हुआ या फिर hunt down आपनी किया हुआ है और किस schedule का जो है वो हिस्सा है तो आये on an brief ये सभी schedule animals के बारे में थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करते हैं सबसे पहला schedule 1 and part 2 of schedule animals listed in schedule 1 and part 2 of schedule 2 have absolute protection offenses under these are prescribed the highest penalties इस schedule 1 और part 2 of schedule 2 में on an on brief अगर हम कह सके तो schedule 1 और schedule 2 में जो कोई भी जानवरों के नाम लिस्ट करते है central government of course state government उनने recommend करती है तो central government जिस किसी भी जानवर का नाम इसे schedule 1 और schedule 2 में लाती है उन्हें absolute protection दिया जाता है किसी भी तरीखे का छेड़ खानी इंसान जो है उसे जानवर के साथ नहीं कर सकते उसमें trade नहीं कर सकते उसे poaching hunt वगरा कुछ भी नहीं कर सकते highest penalty दी जाएगी imprisonment fine वगरा भी दिये जा और lion-tailed macaw, rhinoceros, great Indian bastard का ये बार आप पढ़ते हैं बहुत ही एक exotic species है जो राजस्तान में हमें देखने को मिलती है नर्कों डैम, hornbill, nicobar, megapod, black bug, etc. तो ये सबी जो है वो schedule 1 में हमें पाए जाते हैं अगर आप छेड़ खानी करेंगे तो आप जो है highest penalty face करेंगे schedule 3 and schedule 4 पहले तो दो हमने देखा जहां पर पूरी तरीखे से उन्हें protection दी गए है अब बाकी के schedule 3 and schedule 4 animal listed in schedule 3 and schedule 4 are also protected but the penalties are lower compared to schedule 1 and part 2 of schedule 2 वहाँ पर purely protected है ये भी protected है लेकिन जो penalty आपको दी जाएगे वो थोड़ी बहुत कम दी जाएगी examples of animal listed in schedule 3 are hyena, hawk deer, nail guy, goral sponges, barking deer, etc. examples of animal listed in schedule 4 are mongoose, vulture, etc. तो इन जानवरों को trade करने पर या फिर इने hunt वगेरा करने पर penalty थोड़ी बहुत कम पड़ेगी when compared with the animals which are listed in schedule 1 and schedule 2 schedule 5 animal listed in schedule 5 are called vermin which can be hunted तो थोड़े साल पहले अगर आपको याद हो तो हरियाना के region में नील गाई का बहुत ही problem था तो नील गाई जो थे वो groups में आते थे और बाजरे के खेत वगेरा बरबाद करके चले जाते थे और फसल वगेरा का जुझा वो बहुत ही हाम होता था हरियाना में तो जायर सी बाती की court ने orders दिये हुए थे कि आप अपने protection के लिए आपके खेतों के protection के लिए जो है उससे जानवर को मार सकते हैं हंट कर सकते हैं तो तब जो है central government ने अनील गाई को एक वर्मिन करार दिया हुआ था तो इसी तरीखे से वर्मिन यानक एक ऐसा जानवर जिस एसा नहीं कि permanently उसे वर्मिन में ही रखा जाएगा अगर ऐसा करेंगे तो literally उसकी breed ही खतम हो जाएगी जब कभी भी उसका issue जो है या फिर उससे जो threat मिलेगा वो कम हो जाएगा तो automatically उसे वर्मिन में category से हटा कर schedule 3 या फिर schedule 4 में रखा जा सकता है mice, rat, common crow and flying fox आप यहां पर देख सकते हैं इसे दरसल एक bat है fruit eating bat है जिसे flying fox भी कहा जाता है तो यह भी एक वर्मिन है आदा list of animals only 4 number in schedule 5 are that is vermin जैसे के मैंने कहा के नील गय को add किया गया थोड़ी दिनों के लिए उसके बाद में उससे हटा दिया गया तो इस तरीके से as of now 4 है यह वर्मिन काटेगरी में जिसे आप हंट कर सकते हैं जो के schedule 5 में हमें देखने को मिलेगा of wild life protection act 1972 और आखरी जो है वो लिस्ट है वो है schedule 6 cultivation, collection, extraction, trade, etc. of plants बाकी के जितने भी हमने देखे वो animals से related थे schedule 6 specifically plants schedule करता है of plants and its derivatives listed in schedule 6 are prohibited इस list में जिस किसी भी plant का नाम में या फिर उस हो तो आप ना ही उसे cultivate कर सकते हैं ना ही उसे आप collect कर सकते हैं extraction trade वगएरा उससे कुछ भी आप नहीं कर सकते हैं यहाँ पर भी आपको कही ना कही strict penalty ही पड़ेगी क्यूंकि this is something which is related with the floral production तो उच्छन important जैसे के plants वगएरा और उसके derivatives है red vanda आप यहाँ पर देख सकते हैं बह and ladies slipper orchard are the list of plants listed in schedule 6 तो यह चंद plants का नाम जो है as of now हमें schedule 6 में देखने को मिलेगा यह थी चंद बातें आपको जाननी थी scheduled animals of wild life protection act 1972 के तहत thank you for watching my video